Good afternoon to all of you. Welcome to Let's Crack. This is Saurabh Tapliyal. और आज हम बात करेंगे Himachal Pradesh university JOA IT exam 2020 के बारे में। इसका पहला MOCK TEST आप लोगों के सामने है, तो आप लोग अपनी एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं let's crack के साथ। तो डेली आप लोगों के साथ टेन ट्वेंटी एम सी क्यूज़ मैं डिस्कस करूंगा, जो आप लोगों का एक फ़िक्स टाइम रहेगा। आज आप लोगों की क्लास तीन बजे हो रही है, कल से इसका टाइमिंग चेंज होगा। तो आप लोग ये एग्ज़ाम की तैयारी पर्सनली भी मेरे साथ कर सकते हैं, because इसका मेरे पास पूरा एक कंप्लीट कोर्स चल चुका है, वहाँ से आप लोग पढ़ सकते हैं। इसकी जो कोर्स की प्रिपरेशन की जो फ़ीस है वो आप लोगों की है ट्रिपल नाइन, जिसमें आप लोगों को सिर्फ पढ़ाया जाएगा कंप्यूटर। बाकी जितना भी है, चाहे वो आप लोगों का हिमाचल प्रदेश है या आप लोगों का जीके का सिलेबस है, करंट अफेयर्स वगैरह, वो यहाँ पे आप लोगों को let's crack के ऊपर फ्री मिलते हैं, तो आप लोग वहाँ से भी अपनी तैयारी कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे पास जो बैच चला है वो आप लोगों का एक तो जे ओ I T के हैं, इसके साथ ही COMPUTER OPERATOR, ठीक है, और साथ में आप लोगों का assistant manager HP cooperative bank, ठीक है। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग प्लीज़ मुझे इस नंबर पे Whatsapp कर देना, यहाँ से आप लोगों को फुल डिटेल दे दी जाएगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये आप लोगों के ऑनलाइन बैच स्टार्ट हो चुके हैं हमीरपुर बोर्ड के अंतर्गत जो आप लोगों का COMPUTER OPERATOR का पेपर है उसका बैच स्टार्ट है, जे ओ I T का, HPU JOA IT, और इसके साथ NAUNI UNIVERSITY JOA IT और HP HIGH COURT JOA IT का आप लोगों का बैच स्टार्ट हो चुका है। तो आप लोग प्लीज़ कांटेक्ट कर सकते हैं मुझसे पर्सनली अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं। इसमें आप लोगों को नोट्स मिलेंगे, साथ में डेली क्लासेस मिलेंगे आप लोगों को वन एंड टू आवर्स की, साथ में आप लोगों को ट्वेंटी फाइव हंड्रेड प्लस क्वेश्चन मिलेंगे जो आप लोगों के लास्ट ईयर के ऑल ओवर इंडिया में जितने भी क्वेश्चन आज तक पूछे गए हैं, और इनमें से कुछ फिफ्टीन हंड्रेड क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप लोगों के इंपॉर्टेंट है, वो अलग से आप लोगों को पीडीएफ दी जाती है, ठीक है। तो आप लोग जुड़ सकते हैं मेरे साथ। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, What input device can be use for marking. आप लोगों से पूछा गया है कि कौन सा ऐसा इनपुट डिवाइस है जिसका यूज़ हम करते हैं मार्किंग के लिए। तो चार ऑप्शन हैं आप लोगों के पास important. The first of all आप लोगों का है optical mark reader, barcode reader, mouse, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है, माउस का भी आप यूज़ कर सकते हैं मल्टीपल चॉइस टेस्ट के लिए। तो वहाँ से आप लोगों को पता है क्लिकिंग के लिए इसका यूज़ किया जाता है, ऑल ऑफ एबव। तो आप लोगों ने ध्यान रखना है कि मार्किंग के लिए आप लोगों का सिर्फ यूज़ किया जाता है वो आप लोगों का ऑप्टिकल मार्क रीडर रहेगा। तो इसको आप लोगों ने माइंड में रखना है। ये सारे जितने आप लोगों को दिख रहे हैं इनपुट डिवाइसेस होते हैं आप लोगों के, तो ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। सेकंड ऑप्शन है आप लोगों का question, which of the following is the pointing device. इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि एक पॉइंटिंग डिवाइस है जो कि पॉइंट करता है, जैसे यहाँ से मेरा माउस पॉइंट कर रहा है, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। The first is hard disk, ये तो कभी हो नहीं सकती है because ये किसी तरह का कोई पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है।
सी डी रोम भी आप लोगों का पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है। जो आप लोगों का रैम है ये भी पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है। ये आप लोगों का रैम को किस और नाम से जाना जाता है ये ध्यान रखना आप लोगों ने, वेटिंग रूम के नाम से जाना जाता है। आप लोगों के पास जो ऑप्शन रहेगा वो ये है टच स्क्रीन। जैसे मैं अभी आप लोगों के सामने काम कर रहा हूँ, एक पेन मेरे पास है डिजिटल, तो ये भी आप लोगों का एक मार्किंग ही कर रहा है, बट ये आप लोगों का मार्किंग डिवाइस नहीं है। तो touch screen use for computer input, जो आप लोगों की टच स्क्रीन होती है उसमें अगर आप लोगों ने कंप्यूटर के इनपुट को कुछ करना है तो आप लोग ऐसे टच करके उसमें आप लोग अपना वर्क कर सकते हैं। तो ये आप लोगों का एक तरह का पॉइंटिंग डिवाइस रहता है, तो ये ध्यान रखना आप लोगों ने, ये पॉइंटिंग डिवाइस है आप लोगों का, ठीक है, टच स्क्रीन। नेक्स्ट है आपका ये daisy wheel is a type of, जो आप लोगों के डेजी व्हील हैं जो आप लोगों को मैंने स्टार्टिंग में करवाए थे प्रिंटर के ऑप्शन में, इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। द फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को पता होना चाहिए कि क्या चीज़ है। डेजी व्हील आप लोगों के स्टोरेज डिवाइस बिल्कुल नहीं होते हैं, ठीक है, ये पता होगा, ठीक है। स्टोरेज डिवाइस नहीं है, पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है, ये एक तरह का प्रिंटर होता है डेजी व्हील आप लोगों का। डेजी व्हील के बारे में आप लोगों को ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ किस तरह का होता है, लाइक का टाइपराइटर, इसके ऊपर जो इंक लगी होती है उसके बारे में आप लोगों को पता है, वो डिटेल में आप लोग क्लास में पढ़ चुके हैं, तो प्लीज़ वहाँ से एक बार फिर से रिवाइज कर लेना। फोर्थ क्वेश्चन है, where would you find a magnetic strip. आप लोग कहाँ पे देखते हैं एक मैग्नेटिक स्ट्रिप जो आप लोगों की लगी होती है? स्पीकर से ऊपर नहीं लगती है आप लोगों की, ठीक है। स्मार्ट कार्ड के ऊपर भी आप लोगों की नहीं होती है, बट आप लोगों का जो क्रेडिट कार्ड होता है इसके ऊपर आप लोगों ने देखा होगा ब्लैक कलर की एक पट्टी होती है जो कि मैग्नेटिक स्ट्रिप कहलाती है आप लोगों की। तो इसका राइट ऑप्शन आप लोगों का फोर्थ का रहेगा सेकंड, क्रेडिट कार्ड, ठीक है। मैग्नेटिक के आप लोगों ने ध्यान रखना है, मैग्नेटिक जो होती है इसे मैग्नेटिक जो आप लोगों की हार्ड डिस्क होती है वो भी एक मैग्नेटिक डिस्क होती है, बट यहाँ पे बात की जा रही है स्ट्रिप की, ओके। नेक्स्ट है आपका what would be the best way to move around a three D environment. इनमें से कौन सा ऐसा बेस्ट वे है जहाँ से हम मूव कर सकते हैं थ्री डी इन्वायरमेंट के लिए? तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है आप लोगों का। थ्री डी इन्वायरमेंट के लिए मैंने आप लोगों को बताया था प्रिंटर के अंतर्गत, इसमें आप लोगों के प्लॉटर वगैरह कुछ नहीं आते हैं, ये वाले ऑप्शन बिल्कुल गलत होंगे। राइट आंसर आप लोगों का थर्मल प्रिंटर रहेगा। थर्मल प्रिंटर इंट्रोड्यूस करता है आप लोगों के थ्री डी जो थ्री डायमेंशनल आप लोगों की होती है इन्वायरमेंट, उसके लिए ये आप लोगों का इंपॉर्टेंट रहता है। सिक्स क्वेश्चन है, laser printer does not use. जो आप लोगों का लेजर प्रिंटर रहता है इसको किस तरह नहीं यूज़ कर सकते हैं? A photo conductive drum, a print head, a laser beam, all of above, ठीक है। तो इनमें से ऐसा कौन सा है सिक्स का? तो याद रखना आप लोगों का, इनमें से आप लोग इसको ये सब यूज़ कर सकते हैं, बट आप लोग फोटो कंडक्टिव ड्रम के लिए इसका प्रयोग नहीं कर सकते हैं। सिक्स का जो राइट आंसर आप लोगों का रहेगा वो ए रहेगा। नेक्स्ट है सेवन्थ क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, information on a hard disk is usually backup using a. आप लोगों की जो इन्फॉर्मेशन होती है हार्ड डिस्क को, उसको बैकअप के रूप में आप लोग प्रयोग कर सकते हैं किस तरह?
सीडी रोम के रूप में, मैग्नेटिक डिस्क के रूप में, या आप लोगों का मैग्नेटिक टेप के रूप में, floppy disk, all of above, या आप लोगों का नन ऑफ दिस. तो आप लोगों ने ध्यान रखना ये सारी चीज़ें आप लोगों की रॉन्ग हो जाएंगी, क्योंकि जो आप लोगों की बैकअप के रूप में अगर आप लोगों ने हार्ड डिस्क का यहाँ पे स्टोरेज रखना है तो आप लोगों को सी डी रोम, यहाँ पे अगर ऑप्शन में डीवीडी भी होता तो भी आप लोगों का राइट रहता। अगर आप लोगों के पास फ्लैश डिस्क, फ्लैश ड्राइव्स होते, पेन ड्राइव वगैरह, वो भी राइट रहता। तो आप लोगों ने ध्यान रखना है सी डी रोम, डीवीडी और फ्लैश ड्राइव जो आप लोगों के होंगे वो इसका बिल्कुल राइट आंसर करेक्ट देंगे, ठीक है। मैग्नेटिक डिस्क आप लोगों का छोटा सा स्पेस घेरती है, इससे आप लोग कुछ खास बैकअप क्रिएट नहीं कर सकते हो। एट्थ क्वेश्चन है आप लोगों का, magnetic tape is a, magnetic tape जो आप लोगों की होती है वो क्या है? रैंडम असेस मीडियम, ये गलत होगा। ए पैरेलल असेस मीडियम, ये भी गलत है। ऑल ऑफ एबव तो आप लोगों के गलत हो जाएंगे और नन ऑफ दीज भी आप लोगों का गलत हो जाएगा। तो आप लोगों ने ध्यान रखना है, इसका राइट आंसर रहेगा कि सीरियल असेस मीडियम। या आप लोगों का जितना भी मैग्नेटिक टेप होती है, जो आप लोगों की मैग्नेटिक डिस्क, हार्ड डिस्क में भी आप लोगों की यूज़ की जाती है, बट यहाँ पे मैग्नेटिक टेप की बात की जा रही है। इसमें जितना भी आप लोगों का डाटा असेस किया जाता है वो एक सीरियल मोड में किया जाता है। तो प्लीज़ इसके बारे में ध्यान रखना आप लोगों ने। नाइन्थ क्वेश्चन है, formatting a disk is a result in all the data being. जब आप अपने फॉर्मेट को कर देते हैं, फॉर्मेटिंग कर देते हैं अपने डिस्क को, तो रिजल्ट में आप लोगों का डाटा क्या रहता है? सेव रहता है, नहीं कॉपीड रहता है, नहीं ऑल ऑफ एबव नहीं। तो यहाँ पे डिलीट फ्रॉम द डिस्क, यहाँ पे ध्यान रखना फॉर्मेटिंग ऑप्शन गलत होगा, यहाँ पे फॉर्मेट रहेगा, बट आप लोगों को पूरी कॉपीज या किताबों में फॉर्मेटिंग ही मिलेगा, इसलिए मैंने आप लोगों के सामने ये फॉर्मेट रखा। फॉर्मेटिंग का मतलब ये नहीं होता है, हार्ड डिस्क में आप लोगों को मैं बता चुका हूँ, जो आप लोगों के सेक्टर्स वगैरह होते हैं प्लॉटर, उनमें आप लोगों की फॉर्मेटिंग का यूज़ किया जाता है, बट यहाँ ट्रैक और सेक्टर में यूज़ किया जाता है, बट यहाँ पे फॉर्मेट जो होता है वो आप लोगों का डाटा को डिलीट करता है। टेंथ क्वेश्चन है, where should floppy disk be store. आप लोग फ्लॉपी डिस्क को कहाँ भी कहाँ पे स्टोर करके रख सकते हैं? By a sunny window, in a drawer, all of above, by magnetic object या नन ऑफ दिस। तो आप लोगों को मैंने बताया था कि जो आप लोगों की फ्लॉपी डिस्क है, जैसे ही आप इसमें अपना डाटा बैकअप रख लेते हैं तो उसके बाद आप इसको एक ड्रॉअर में स्टोर करके रख सकते हैं। तो फ्लॉपी डिस्क के बारे में भी आप लोग बिल्कुल एक्यूरेट पढ़ चुके हैं, आप लोगों को इससे ज़्यादा ही इन्फॉर्मेशन होगी। तो छोटी सी चीज़ें हैं जो बेसिक बेसिक सी हैं जो आपके एग्जाम में पूछी जा सकती हैं अकॉर्डिंग टू your exam, ठीक है। तो ये आज का छोटा सा एक आप लोगों का MOCK TEST था। कल से आप लोगों के क्वेश्चन बढ़ेंगे, यहाँ पे आज दस थे, कल बीस, फिर ऐसे ऐसे मैं बढ़ाता रहूँगा। तो आप लोग प्लीज़ मुझे Whatsapp कर सकते हैं इस नंबर के ऊपर eight three five zero nine four seven one seven one. किसी भी तरह की इन्फॉर्मेशन लेनी है रिगार्डिंग हिमाचल प्रदेश के जितने भी एग्जाम हैं, ऑल ओवर एग्जाम की कोचिंग दी जाती है हमारे द्वारा, तो आप लोग किसी भी एग्जाम के लिए मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Have a nice day to all of you.